रिसेंटली दोस्तों Pakistan का यह क्लेम रहा है कि इनको यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में permanent seat ऑफर की गई। दूसरा, इनका यह बोलना है कि हमने इस पर्टिकुलर सीट के ऑफर को रिजेक्ट कर दिया। तीसरा, इनका यह बोलना है कि यूएफसी ग्रुपिंग के साथ मिलके हमने इस बात को इंश्योर किया कि इंडिया और ये जो बाकी ग्रुप ऑफ फोर कंट्रीज हैं ये यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल की परमानेंट मेंबर ना बन पाए। यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में पांच परमानेंट मेंबर्स हैं, ठीक है। कौन कौन से हैं आपको पता ही है, US, UK, Russia, China, France. अब ये जो जी फोर नेशंस है इसमें आता है ब्राजील, जर्मनी, इंडिया और जापान। ये चार कंट्रीज का बोलना है कि हमें भी परमानेंट मेंबर बनना है UNSC का, प्लस दो मेंबर्स अफ्रीकन कॉन्टिनेंट से, तो टोटल 11 परमानेंट मेंबर्स होने चाहिए यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल के, ऐसा ग्रुप ऑफ फोर नेशंस का बोलना है। और ग्रुप ऑफ फोर नेशंस लंबे समय से यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में रिफॉर्म लाने की कोशिश कर रहा है। ये रिफॉर्म प्रोसेस के ऊपर ऑफिशियली बातचीत 2009 में शुरू हुई थी, इंटर गवर्नमेंटल नेगोशिएशंस। हालांकि ओवरऑल ये group four nations permanent member बन जाए यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल की, इसकी बात 1990s से हो रही है। और इसलिए 1990s में एक और ग्रुप बन गया था यूएफसी। यूएफसी क्या था? यूनाइटिंग फॉर कंसेंसस, इसको शुरुआत में कॉफी क्लब बोला गया। इस कॉफी क्लब को 1990s में ओवरऑल शुरुआत में चार कंट्रीज ने मिलकर बनाया, जिसमें एक थी इटली, Pakistan, मैक्सिको, इजिप्ट। इन चार कंट्रीज ने मिलकर बनाया कॉफी क्लब। इनका क्या बोलना था कि परमानेंट मेंबर सिक्योरिटी काउंसिल में नहीं बढ़ने चाहिए। क्या लॉजिक था इनका? लॉजिक ये था कि अगर परमानेंट मेंबर सिक्योरिटी काउंसिल में बढ़ेंगे तो दुनिया में इनइक्वालिटी बढ़ेगी, कुछ कंट्रीज ओवरऑल परमानेंट मेंबर्स बनके दूसरे कंट्री के हितों को यहां पे अपोज करेंगी। इस आइडियोलॉजी को और भी कंट्रीज ने सपोर्ट किया। शुरुआत में कॉफी क्लब बना था इटली, Pakistan, मैक्सिको, इजिप्ट से, बाद में स्पेन, अर्जेंटीना, टर्की, कनाडा भी यहां पे जुड़ गए। फिर एशिया, अफ्रीका, लैटिन अमेरिका की बहुत सी कंट्रीज जुड़ गई। आप इमेजिन करो, ये जो ग्रुप ऑफ फोर कंट्रीज हैं ये बोल रही हैं कि भाई यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल के 11 परमानेंट मेंबर्स होने चाहिए, दो अफ्रीका से। तो अफ्रीका की कौन सी दो कंट्रीज मेंबर बनेंगी? इस बात को लेकर तो भारी बवाल हो जाएगा। बोट्सवाना कभी चाहेगा कि साउथ अफ्रीका परमानेंट मेंबर बन जाए यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल? तो पांच जो बन गए ये बने रहे और बाकी कोई परमानेंट मेंबर ना बन पाए, इस बात पे जोर मार रहा है यूनाइटिंग फॉर कंसेंसस नाम का ये ग्रुप। और ये बात बिल्कुल सही है कि ये पर्टिकुलर ग्रुप समय समय पे इस बात को ब्लॉक करता है कि कोई भाई परमानेंट मेंबर ना बन जाए यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल का। हालांकि ऐसा नहीं है कि यूनाइटेड फॉर ये जो कंसेंसस नाम का ग्रुप है अगर ये नहीं होता तो परमानेंट मेंबरशिप दे ही दी जाती किसी और को, बहुत मुश्किल है। अगर इस समय पे मान लो ये ग्रुप ऑफ फोर नेशंस को परमानेंट मेंबर बनाना हो यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल का, ये मान लो इंडिया को अकेले को बनाना हो, जर्मनी को अकेले को बनाना हो, तो आपको करना क्या पड़ेगा? टेक्निकली आपको क्या करना है कि यूनाइटेड नेशंस की जनरल असेंबली में टू थर्ड मेजोरिटी के साथ पहले एक एग्रीमेंट को साइन करवाना है, उसके बाद उसको रेटिफाई करवाना है, फिर वो प्रपोजल जाएगा यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में और सिक्योरिटी काउंसिल के सारे मेंबर्स उसको अप्रूव करें।
और चाइना तो इंडिया के अंदर बम फोड़ने वाले टेररिस्टों तक को बचा लेता है अपनी वीटो पावर से। तो इंडिया मेंबर बन जाए सिक्योरिटी काउंसिल का परमानेंट, ये तो चाइना कभी होने नहीं देगा। इसलिए इंडिया इस बात को बहुत अच्छी तरीके से जानता है कि आने आने वाले कई दशकों तक हम यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल के परमानेंट मेंबर नहीं बन पाएँगे। इस बात को लेके इंडिया कई बार ये बोल भी चुका, अभी रिसेंटली ये देखिए तेरह जुलाई 2022 का आर्टिकल है, यूनाइटेड नेशंस रिफॉर्म निगोशिएशंस अगले 75 सालों तक चलते रहेंगे, कोई इंप्रूवमेंट नहीं होगा। ये खुद इंडिया ने यहाँ पे बोल दिया। मतलब इंडिया को भी पता है कि यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल का परमानेंट मेंबर बनना, वीटो पावर लेना बहुत मुश्किल है। अब क्या एक्चुअली में इंडिया यहाँ का परमानेंट मेंबर बनना डिजर्व करता है? देखिए, यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल की जो पाँच कंट्रीज हैं वो सबसे टॉप की पाँच कंट्रीज मानी जाती है दुनिया भर की। अब सबसे टॉप की पाँच कंट्रीज दुनिया भर में हिस्टोरिकली कौन से फैक्टर्स में मानी जाती? पहला इकोनॉमी, दूसरा मिलिट्री पावर। अब इस कंटेक्स्ट में बात की जाए, अगर आप इकोनॉमी देखें तो इकोनॉमी में परचेजिंग पावर पैरिटी के बेसिस पे इंडिया दुनिया की तीसरे नंबर की सबसे बड़ी इकोनॉमी है। सबसे बड़ी है चाइना 30 ट्रिलियन डॉलर्स, दूसरे नंबर पे आती है यूएस 25 ट्रिलियन डॉलर्स और इंडिया लगभग ग्यारह दशमलव पचहत्तर ट्रिलियन डॉलर्स। तो India economic wise purchasing power parity के बेसिस पर, और हम पीपीपी पे कैलकुलेट करेंगे। अब इंडिया में एक पेन पांच रुपए का मिलता है और यूएस में पचास रुपए का मिलता है, तो हम पचास रुपए थोड़ा ना बढ़ी हुई मान लेंगे, हम तो पचास पांच को पचास के बराबर ही मानेंगे ना। तो परचेजिंग पावर पैरिटी के बेसिस पे इंडिया की इकोनॉमी दुनिया में तीसरे नंबर पे सबसे बड़ी है। ग्लोबल फायर पावर के बेसिस पे जो मिलिट्री स्ट्रेंथ है इंडिया की, वो चौथे नंबर पे आती है पूरी दुनिया में। तो हम ऑलरेडी टॉप फाइव में यहाँ पे नजर आ रहे हैं। तो टॉप फाइव में नजर आने का मतलब बाई इकोनॉमी और बाई मिलिट्री क्या है कि हम डिजर्विंग हैं कि हम यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल के परमानेंट मेंबर बन सके। अगर ये जो चार कंट्रीज है ना, जापान, ब्राजील, इंडिया और जर्मनी, इसमें अगर सबसे ज्यादा कोई डिजर्व करता है यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल का परमानेंट मेंबर बनना, तो वो इंडिया डिजर्व करता है। लेकिन बन नहीं पाएगा, ये बात इंडिया बहुत अच्छी तरीके से जानता है, ठीक है ना। यूनाइटेड यूनाइटिंग फॉर कंसेंसस ये ग्रुपिंग ना भी हो, इस पर्टिकुलर ग्रुपिंग की सारी कंट्रीज इंडिया को सपोर्ट कर भी दें कॉफी क्लब की, तब भी ओवरऑल चाइना इंडिया को परमानेंट मेंबर बनने नहीं देगा यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल की, ये बात बिल्कुल तय है। तो ओवरऑल यहाँ पे Pakistan का ये क्लेम करना कि नहीं भाई हमने UNSC की permanent seat को ब्लॉक कर दिया इंडिया के लिए, ये बस वही बात है कि जो यूएफसी ग्रुप रिफॉर्म प्रोसेस को रोक रहा है, इसकी बात कर रहे हैं। देखिए क्या है, जी फोर, इस आर्टिकल का कहना यह है कि जी फोर, ये जो चार कंट्रीज हैं, ये चाहते हैं कि टेक्स्ट बेस्ड नेगोशिएशंस हो। एक और बात बता दूं, यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल के परमानेंट मेंबर बनने का मतलब सिर्फ ये नहीं है कि आपको वीटो पावर मिल जाएगी। परमानेंट मेंबर बनने का मतलब है कि यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल के डेलिबरेशंस में पार्टिसिपेट करने के लिए आपको अपनी दो साल की मेंबरशिप का इंतजार नहीं करना पड़ेगा। अभी के लिए इंडिया एक नॉन परमानेंट मेंबर है, पाँच परमानेंट दस नॉन परमानेंट होते हैं, उसमें से एक इंडिया है। इंडिया अगर परमानेंट मेंबर बनेगा तो यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में हर समय इंडिया पार्टिसिपेट कर सकता है, अपने व्यू पॉइंट रख सकता है। कुछ इंटरनेशनल अगर हैपनिंग हो रही है तो उसमें देखिए क्या है, इंपॉर्टेंट मुद्दों पे जब वीटो की बात आती है ना तो कोई ना कोई देश इंडिया की मदद कर ही देगा वीटो में। आज की डेट में किसी भी मुद्दे पे अगर इंडिया के अगेंस्ट कोई रेजोल्यूशन लाया जाता है UNSC में तो इंडिया उसको बड़े आराम से वीटो करवा सकता है, भले हम मेंबर नहीं है। तो यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल के परमानेंट मेंबर बनने का ऑब्जेक्टिव सिर्फ ये नहीं कि हमें वीटो पावर मिल जाए, सबसे बड़ा ऑब्जेक्टिव ये है कि इंटरनेशनल सिक्योरिटी के डेलिबरेशंस में हमें रिप्रेजेंटेशन मिलना, एक एलिमेंट ऑफ कंटिन्यूटी आना। हम जब नॉन परमानेंट मेंबर होते हैं तभी यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल के डेलिबरेशन में पार्टिसिपेट कर पाते हैं, अगर हम परमानेंट हो गए तो हमेशा पार्टिसिपेट कर पाएँगे। और आज की डेट में इस नॉन एक्सपेंशन के चलते ये जो UNSC ना, ये भी डिफंक्ट हो गया है। सीरिया की क्राइसिस हुई, यूक्रेन वॉर हुआ, कुछ कर पाए यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल? कल की डेट में चाइना अगर आप कह लो ताइवान पर अटैक कर देता है, कुछ कर पाएगा यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल? नहीं कर पाएगा। तो United Nation Security Council actually में सिक्योरिटी गारंटेड है पूरी दुनिया का, ये बात बिल्कुल गलत हो चुकी है। क्योंकि ऑब्वियस ही बात है, इस ग्रुपिंग के अंदर गुट बने हुए हैं, एक गुट रशिया चाइना ने बना रखा है, दूसरा बाकी यूएस, इंग्लैंड और फ्रांस ने बना रखा है। गुट अपने अपने हिसाब से लोगों को सपोर्ट करता है और किसी भी तरीके से ये इफेक्टिव नहीं है दुनिया भर की सिक्योरिटी क्राइसिस को सॉल्व करने के लिए। अगर होता तो इतनी जंगें, इतनी जगहों पे इतने सिविल वॉर ना हो रहे होते। हाँ, ये जरूर बात है कि जो यूनाइटिंग फॉर कंसेंसस नाम का ग्रुप है, इसने कहीं ना कहीं UNSC के रिफॉर्म प्रोसेस को एक बड़े इंस्टीट्यूशनल तरीके से ब्लॉक किया। जैसे कि ऐसा बताया जाता है कि टेक्स्ट बेस्ड नेगोशिएशंस नहीं होने दे रहे, ओरल नेगोशिएशंस हो रहे हैं। जी फोर टेक्स्ट बेस्ड नेगोशिएशंस चाहता है यूनाइटेड नेशंस के अंदर। टेक्स्ट बेस्ड नेगोशिएशन मतलब UNSC को कैसे रिफॉर्म करेंगे, इसके लिए प्रॉपर डॉक्यूमेंट सबमिट किए जाएँ, उस डॉक्यूमेंट्स पे रिपोर्ट सबमिट की जाए, उन रिपोर्ट्स के ऊपर वोटिंग हो, किसी एक पर्टिकुलर पैरामीटर को तय, तय कर लिया जाए और वो लॉक हो जाए। बेसिकली किसी एक पर्टिकुलर एस्पेक्ट के ऊपर बातचीत हो गई, वोटिंग हो गई, वो लॉक हो गया, मतलब वो चीज हो गई, अब अगले पे मूव ऑन करो। तो इसको बोलते हैं टेक्स्ट बेस्ड नेगोशिएशंस। ये नेगोशिएशंस नहीं हो पा रहे हैं। यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल के रिफॉर्म के रिस्पेक्ट में जी फोर इस बात के लिए कोशिश कर रहा है, यूनाइटिंग फॉर कंसेंसस रोक रहा है। तो ये पूरी की पूरी न्यूज है। रही बात Pakistan को permanent seat देने की यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में, तो यार ऐसे तो किसी भी कंट्री को, घाना को बोल दो, केनिया को बोल दो, एल सल्वाडोर को बोल दो, निकारागुआ को बोल दो कि आओ आओ तुम भी अपनी कैंडिडेचर दे दो, ठीक है ना। क्या है, मुँह उठा के जाओ बोलो हमको यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल का मेंबर बनना है। आज की डेट में प्रेसिडेंट का इलेक्शन हो रहा है, द्रौपदी मुर्मू जी, यशवंत सिन्हा जी खड़े हुए हैं, दो लोग खड़े हैं। अब कोई भी कल को उठ के आके बोले कि नहीं मैं अभी प्रेसिडेंट बनूँगा, इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया को पिटीशन दे दे मैं भी प्रेसिडेंट बनूँगा, तो उसका कोई चांस है प्रेसिडेंट बनने का? तो ऐसे कोई भी एरी गरी कंट्री उठ के ऐसे कि बोलेगी कि नहीं भाई हमें यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल का मेंबर बनना है, हम अपना कैंडिडेचर दे रहे हैं।
तो उसका मतलब क्या है? बन थोड़ी ना पाओगे। जी फोर कंट्रीज लंबे समय से यहाँ पे अपना कैंडिडेचर दे रही हैं, रिफॉर्म कर रही हैं, इतनी बड़ी इकोनॉमी मिलिट्रीज हैं, ये नहीं बन पा रही हैं, तो छोटी मोटी कंट्री क्या बन पाएगी? तो अगर Pakistan को किसी यूरोपियन कंट्री के बड़े एम्बेसडर ने या फिर प्राइम मिनिस्टर ने बोल भी दिया कि तुम अपना कैंडिडेचर दो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला, क्योंकि Pakistan बन नहीं पाएगा परमानेंट मेंबर। तो परमानेंट मेंबर की बिड देने की बजाय यूनाइटिंग फॉर कंसेंसस के साथ रहे, यही Pakistan को सही लगा। तो ये था पूरा का पूरा लॉजिक। आशा करता हूं आपको वीडियो पसंद आई हो। ज्यादा से ज्यादा लोगों के साथ लेक्चर को शेयर करिएगा, इंस्टाग्राम पर फॉलो कर लीजिएगा, Telegram Group ज्वाइन कर लीजिएगा। I hope आपको मजा आया दोस्तों। सुपर thanks और ज्वाइन बटन दबाएं अगर दबा सकें। Have a great.